नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दीपावली की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयाँ। माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती की कृपा आप सभी के परिवार में हमेशा बने रहे। दोस्तों, जैसे ही Bihar DElEd Counselling 2022 के लिए कॉलेज चॉइस करने के ऑप्शन को लेकर आप लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद आप सभी को यहाँ पर बस एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है डैशबोर्ड का, और यहाँ पर आप सभी देखेंगे लॉग आउट का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल दिखाई देगा और सबसे नीचे आएंगे तो आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आप सभी को बताना चाहेंगे, अभी बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ चुका है कि उनका पेमेंट जो है फंस जा रहा है। अभी जैसे ही लिंक एक्टिव हुआ है, आप पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हो रहा है, या तो पेमेंट फंस जा रहा है या तो फिर से पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है। तो पेमेंट को लेकर के यहाँ पर अभी भी समस्या है, तो आप सभी को यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार करने की ज़रूरत है। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुली होने लगता है, हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से ज़रूर इन्फॉर्मेशन कर देंगे और ज़रूर जो है हम आपको कॉलेज चॉइस करके बताएंगे। तो आप सभी जल्दबाजी न करें और पेमेंट ऐसे ही भुगतान न करें, क्योंकि पेमेंट करने के बाद हो सकता है आपका पेमेंट जो रिफंडेबल ना हो, ठीक है। तो पेमेंट अभी आप सभी को नहीं करना है। इसके अलावा दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पेमेंट पर क्लिक करते हैं, पहले यहाँ पर H D F C bank था, लेकिन अभी आप देखेंगे तो इंडियन बैंक शो कर रहा है। तो पेमेंट करते समय जो है आप सभी को यहाँ पर ध्यान में रखना है। और यहाँ पर देखेंगे सब पैसा का जो है यहाँ पर पेमेंट गेटवे लगाया गया है, जो कि कहे तो हम बहुत कम ट्रांजैक्शन में इसको देख पाते हैं, नहीं तो एस बी आई का रहता है जहाँ पर एक बार क्लिक करते हैं पेमेंट आपका सक्सेसफुली हो जाता है, लेकिन इसको बहुत कम लोगों द्वारा जो है यूज किया जाता है, लेकिन बिहार बोर्ड द्वारा यही यूज किया गया है पेमेंट गेटवे। इसके बाद आप जब पेमेंट करेंगे तो आपका इंटरनेट स्पीड जो है बहुत ही अच्छा होना चाहिए, कोई भी जो है एरर नहीं होना चाहिए स्पीड में, ठीक है। इसके बाद जो है आप जब पेमेंट करेंगे तो आप नया विंडो नहीं खोलेंगे या फिर इस विंडो को जो है यहाँ से क्लोज नहीं करेंगे। इसके बाद जो है आप बैक बटन का यूज नहीं करेंगे, पेज रिफ्रेश नहीं करेंगे और दूसरे ब्राउज़र में भी आप जो है कोशिश न करेंगे। जैसे कि अभी यहाँ पर हम पेमेंट कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि अब इसी समय हम दूसरे ब्राउज़र को ओपन करेंगे, तो ये काम आपको नहीं करना है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो जब भी आपका पेमेंट जो है, पेमेंट को लेकर के समस्या आती है तो आप जो है ईमेल आईडी पर संपर्क भी कर सकते हैं, जो बिहार बोर्ड का ऑफिशियल ईमेल आईडी दिया गया है इसके Queries के लिए। तो हालांकि उसमें आपको समय लग सकता है, लेकिन तब तक के लिए आप परेशान तो हो जाएंगे ना, तो इसलिए इस बात को आप सभी ध्यान में रखिए। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुली होने लगता है हम आप सभी को वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे।
इसके बाद आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखेंगे ये जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है या बीसी या ईबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे, तो इनको जो है यहाँ पर पाँच सौ रुपया जो है आवेदन शुल्क भुगतान करना है। और यहाँ पर पेमेंट का मोड क्या सेलेक्ट करना है ये बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए, क्योंकि अगर आप सही पेमेंट मोड सेलेक्ट करेंगे तो आपका पेमेंट फंसने का चांस बहुत कम रहेगा। तो यहाँ पर देखिए डेबिट कार्ड दिया गया है, ठीक है, क्रेडिट कार्ड दिया गया है, डेबिट कार्ड दिया गया है, रुपया कार्ड दिया गया है, नेट बैंकिंग, यूपीआई और भीम यूपीआई को क्यूआर कोड दिया गया है। तो यहाँ पर जो है जो है छः ऑप्शन दिया गया है। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप निश्चित रूप से इंटरनेट बैंकिंग का ही इस्तेमाल कीजिए। इसके बाद दूसरे नंबर पर आपके पास जो है डेबिट कार्ड है तो आप जो है डेबिट कार्ड का उपयोग कीजिए। उसके बाद जो है अगर आपके पास रुपया कार्ड है तो आप रुपया कार्ड का उपयोग कीजिए। यूपीआई का जो है हम कहेंगे कि आप बहुत कम जो है यूज कीजिए, क्योंकि यहाँ पर भी ज़्यादा चांस रहता है कि फंसने का। अच्छा में कहें तो आपका एक नेट बैंकिंग है और दूसरा डेबिट कार्ड है। तो चलिए मेरे पास जो है डेबिट कार्ड है तो यहाँ डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप सबको क्या करना है, अपना कार्ड डिटेल जो है सही सही भर लेना है। इसके बाद आपको चौदह रुपया बावन पैसा जो है एक्स्ट्रा पेमेंट करना होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, पे नाउ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे ही हम पे नाउ पर क्लिक करते हैं, अभी आप सभी को जो है वैसे पेमेंट नहीं करना है, ठीक है, अभी आप सभी को पेमेंट नहीं करना है। इसके बाद आपका जो है पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हम जो है एक्सिस बैंक का जो है एटीएम कार्ड डाले हुए हैं, डेबिट कार्ड है। तो यहाँ पर जो है हमको पाँच सौ चौदह रुपया हमको पेमेंट करना होगा। अब जैसे ही यहाँ पर जो है हम पेमेंट करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर जो है ओटीपी जाएगा मेरे मोबाइल नंबर पर। अब जो है वो ओटीपी यहाँ पर हम डाल करके सबमिट जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर जो है पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। लेकिन अभी जो है एरर आ रहा है, समस्या आ रही है, जिसके वजह से जो है पेमेंट को लेकर के यहाँ पर बार बार स्टूडेंट जो है कमेंट कर रहे हैं। आप सभी को स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। तो अभी आप सभी को पेमेंट नहीं करना है, पेमेंट होगा तो हम आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। Bihar DElEd college choice करने के लिए आप सभी को अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन करना है और सर्च करना है Kosi study dot com. आपका पेज जो है इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपको जो है यहाँ पर डीएलएड के संबंध में हर जानकारी आप सभी को सही सही मिलती है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, Bihar DElEd college choice filling 2022 apply link पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में दी गई है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। अट्ठाईस अक्टूबर 2022 तक जो है कॉलेज चॉइस यहाँ पर लिया जाएगा। जो स्टूडेंट कॉलेज चॉइस करेंगे उन्हीं को जो है काउंसलिंग के लिए कॉलेज अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा। अगर आप अभी कॉलेज चॉइस नहीं करेंगे तो आपको जो है काउंसलिंग से बाहर ही रहना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए कॉलेज चॉइस के लिंक पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप जो है अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन करके कॉलेज चॉइस कर सकते हैं। लेकिन अभी पेमेंट की समस्या की वजह से आपको कॉलेज चॉइस नहीं करना है। तब तक आपको क्या करना है कि कॉलेज की सूची बना लेना है कि कौन कौन सा कॉलेज हमको चॉइस करना है, कितना गवर्नमेंट कॉलेज को चॉइस करेंगे, कितना प्राइवेट कॉलेज को चॉइस करेंगे। इस पर हम अलग से वीडियो बनाए हुए हैं, उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर जो है देख लीजिए। तब तक उसे, उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, बहुत ही अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। कहे तो कॉलेज चॉइस करने का झंझट जो आपका समाप्त हो जाएगा कि कौन सा कॉलेज चॉइस करना है और कौन सा कॉलेज चॉइस नहीं करना है, वो सारी चीज़ें हम बताए हुए हैं। तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर चेक कीजिए। धन्यवाद।